नमस्ते, मैं आप सबकी वेल विशर SOMA PATHAK फिर से लेके आई हूँ। हम किस रोग को ठीक करने के लिए कहाँ पर हीलिंग लेंगे, इसका थर्ड पार्ट। एक और पार्ट बनाने वाली हूँ जिससे कि आप लोगों को बहुत आसानी से मोस्ट कॉमन जो प्रॉब्लम्स होते हैं वो हील करने का मेथड पता चल जाए, कौन से पॉइंट्स आप हील करने से आपको किस प्रॉब्लम से निजात मिल सकता है, हीलिंग मिल सकती है, आपको रिलीफ मिल सकता है। तो आइए शुरू करते हैं पार्ट थ्री। अगर आपको कान में कहीं समस्या है तो आप कहाँ हाथ रख के हीलिंग लेंगे? उससे पहले फिर से एक बार बता दूं कि आपने Reiki, Usui Reiki Traditional हो या Holyfire Reiki सीखा है और आपको अच्छे से पॉइंट्स के बारे में पता है कि कौन से बॉडी पॉइंट्स में, हीलिंग पॉइंट्स में आपको हाथ कैसे हाथ रख के हीलिंग लेना है, कैसे Reiki को कॉल करना है, ग्रैटिट्यूड पे करना है और अपने हाथों में आह्वान करना है Reiki एनर्जी का, और फिर कैसे आपको हीलिंग करना है, ये सब आपको पता हो तभी आप, और आपको एट्यूनमेंट या प्लेसमेंट मिल चुका हो तभी आप इसका फ़ायदा उठा पाएंगे, क्योंकि आपको इसकी पूरी जानकारी होगी। अगर आपने बहुत साल पहले सीखा है और आप भूल चुके हो, आप रिवाइज़ करना चाहते हो, तो फिर आप मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं रिवीजन क्लास के लिए, ताकि आप लोगों को फिर से Reiki के बारे में जो भी आप भूल चुके हो फिर से एक बार रिवीजन हो जाए और कोई भी प्रॉब्लम्स आप खुद का और अपने अपनों का प्रॉब्लम हील कर सको। तो जो बोल रही थी आज है, आज कान का समझ, कान में अगर आपका समस, आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है, कान में दर्द हो, कुछ भी हो, तो कहाँ हीलिंग लेना है? तीन नंबर पॉइंट में या कान में। आप दोनों हाथों को कानों में, कानों के ऊपर रखिए हीलिंग पोजीशन में और टेन टू फिफ्टीन मिनट्स हीलिंग लीजिए दिन में दो या तीन बार, और इसे कंटिन्यू कीजिए तीन से सात दिन तक। नेक्स्ट है edema. Edema मतलब अगर हमारे बॉडी में ज़्यादा फ्लूइड या पानी जम जाता है और उसकी वजह से हमारे पैरों में जो स्वेलिंग होती है, इसको ठीक करने के लिए हमें क्या करना है? हमें हृदय चक्रा मतलब हार्ट चक्रा या अनाहत चक्रा में, सोलर प्लेक्सस, लंग्स, सेक्रल और यूरिनरी ट्रैक्ट में हमें हीलिंग लेना है। फिर से एक बार बताती हूँ, हार्ट चक्रा, सोलर प्लेक्सस या मणिपुर चक्रा, लंग्स, सेक्रल चक्रा और यूरिनरी ट्रैक्ट में।
आपको हीलिंग लेना है। ये भी आपको टेन टू फिफ्टीन मिनट्स दिन में दो बार, तीन दिन या सात दिन आपको जैसे ज़रूरत होगी उस हिसाब से, जैसे इम्प्रूवमेंट हो रहा है उस हिसाब से आपको कंटिन्यू करना है हीलिंग। आप चाहे तो कंसल्ट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट है, अगर आप स्ट्रेंथ और बैलेंस में रह, रहना चाहते हैं, अपने बॉडी को, सोल को, माइंड को अपने बैलेंस में रखना चाहते हैं और स्ट्रेंथ गेन करना चाहते हैं, तो फिर आप कहाँ हीलिंग लेंगे? आप पाँव के नीचे, मतलब पैरों के नीचे, दोनों पैरों के नीचे हाथ रख के सोलर प्लेक्सस पे, हार्ट चक्रा पे और थायराइड ग्रंथि जो है हमारे पीछे वाला जो पॉइंट है वहाँ पर आपको हीलिंग लेना है। इसे भी आप वैसे सेम प्रोसेस में कंटिन्यू कीजिए और देखिए तुरंत आपको कैसे स्ट्रेंथ और बैलेंस फील होता है। नेक्स्ट है epilepsy. epilepsy हील करने के लिए, ये epilepsy एक दो दिन में ठीक नहीं होता है, इसको आपको continuously two months, three months, six months continue करना है और जितना ज़्यादा आप हीलिंग करेंगे उतना ही जल्दी आपको रिजल्ट मिलेगा, आप जल्दी इस epilepsy से स्वस्थ हो जाएंगे। तो आपको सर के एक नंबर पॉइंट से लेके six point six number point तक आपको हीलिंग लेनी है, साथ ही साथ आपको सोलर प्लेक्सस में हीलिंग लेना है। नेक्स्ट है आँखों की समस्या। आँखों में किसी भी तरह का की समस्या हो, चाहे वो वृद्धावस्था की वजह से हो, ग्लोकोमा हो, किसी भी तरह का प्रॉब्लम हो, तो आपको हमारे सर के एक नंबर पॉइंट, दो नंबर पॉइंट और पाँच नंबर पॉइंट में हीलिंग लेने की ज़रूरत है। नेक्स्ट, फूड पॉइजनिंग अगर आपको हो हुआ है तो आप कहाँ हीलिंग लेंगे, या किसी और को आपके फैमिली मेम्बर्स में या किसी और को हीलिंग करना चाहते हैं तो आप कहाँ हीलिंग देंगे? हृदय यानी कि अनाहत या heart chakra, solar plexus, sacral chakra, back heart chakra और मिड बैक, इन सारे पॉइंट्स में आपको हीलिंग लेने हैं। फाइव मिनट्स करके आप मिनिमम लीजिए सारे चक्रास में और इसे, इस प्रोसेस को आप दिन में तीन बार कंटिन्यू कीजिए और देखिए किस कितना फ़ायदा मिलता है आपको। नेक्स्ट है किसी किसी भी तरह की गायनोकोलॉजी प्रॉब्लम अगर हो आपको तो आपको हीलिंग लेना है आपके सेक्रल चक्रा में और ओवरी में।
नेक्स्ट, हाथ या कंधे के किसी भी समस्या के लिए आपको समस्या जहाँ हो रही है, जिस पार्ट पे हो रही है, उस जगह पे हाथ रख के हीलिंग लेना है। साथ ही साथ आपको हार्ट चक्र में हीलिंग लेने की बहुत ज़रूरत है। तो इन दोनों जगह पे आप जब हीलिंग लेंगे, आपका कंधे का सम, कंधे में या हाथ में जो भी समस्या है, जो भी पेन है, वो धीरे-धीरे कम होना स्टार्ट होगा, पर हीलिंग कंटिन्यू करना ज़रूरी है। hangover, hangover को दूर करने के लिए आपको फर्स्ट एक नंबर पॉइंट, तीन नंबर पॉइंट, सॉरी एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, हमारे फर्स्ट तीन पॉइंट्स के साथ साथ सोलर प्लेक्सस और सेक्रल चक्र में भी हीलिंग लेने की ज़रूरत है। फर्स्ट तीन पॉइंट्स फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, hangover को दूर करने के लिए, hangover को काटने के लिए आपको फर्स्ट के तीन पॉइंट्स, सोलर प्लेक्सस और सेक्रल चक्र में हीलिंग लेने की ज़रूरत है। नेक्स्ट, अगर आपको सर में दर्द है, किसी भी तरह का हेडेक हो, हेडेक हो, फोरहेड में हो या पूरे सर में हो या हाफ फोरहेड में किसी किसी को पेन होता है, तो आपको कहाँ हीलिंग लेना है? आपको जिस जगह पे पेन हो रहा है उस जगह पे, और साथ ही साथ ही साथ फर्स्ट के जो सिक्स पॉइंट्स हैं हीलिंग के, सिक्स हीलिंग पॉइंट्स में आपको हीलिंग लेना है और आपके सेक्रल चक्र में। नेक्स्ट है हार्ट की किसी भी समस्या की, दिल से रिलेटेड किसी भी तरह की समस्या, चाहे वो हेल्थ इश्यूज हो या इमोशनल इश्यूज हो, आप हार्ट चक्रा पे, मणिपुर चक्रा पे और सेक्रल चक्रा पे, ये तीन तीनों जगह पे आप हीलिंग लीजिए। टेन मिनट्स करके थर्टी मिनट्स टोटल हीलिंग लीजिए और देखिए धीरे धीरे आपका प्रॉब्लम हील हो जाएगा। नेक्स्ट है, अगर आपको ब्लीडिंग हो रही है कहीं पर, ब्लीडिंग को स्टॉप करने के लिए जिस स्थान से आपको ब्लीडिंग हो रहा है उस स्थान पे हीलिंग लेने की ज़रूरत है और साथ ही साथ सोलर प्लेक्सस में। नेक्स्ट वीडियो में और भी कुछ पॉइंट्स मैं बताऊंगी। अगर आपको कुछ भी जानने की ज़रूरत है आप व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं या कमेंट कीजिए।